दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव के अंदर congress के जो शिकस्त हुई है, congress को जो हार मिली, उसको लेकर के congress के अंदर मैंने आपको कई बार कहा है कि कोहराम है, कोलाहल है और congress के अंदर अलग अलग मंचों पर इसे लेकर मंथन है। congress के नेता इस तमाम जो उनकी हार हुई विधानसभा चुनाव को लेकर के, उसे लेकर के अलग अलग जांच चल रही है। congress के आला कमान ने इस का मामले में फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई थी, जिसके अंदर छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल थे, जिसके अंदर राजस्थान के विधायक चौधरी साहब थे, जिसके अंदर और भी कई congress के बड़े नेताओं को शामिल किया गया, जो ये जांच रही है कि आखिर कहां कमी रह गई थी। तिरपन हारे हुए कैंडिडेट से जो बताया गया है उनकी बातचीत हुई और उन्होंने सारी रिपोर्ट रखी congress आला कमान के सामने। उसके बाद में हरियाणा प्रदेश congress कमेटी के अध्यक्ष चौधरी उदय भान ने आठ सदस्यीय कमेटी और बना दी, जिसके चेयरमैन करण सिंह दलाल हैं। और करण सिंह दलाल के नेतृत्व में उस कमेटी के अंदर पांच ऐसे नेता हैं करण सिंह दलाल सहित, जो इस विधानसभा चुनाव में खुद चुनाव हारे थे। उन चुनाव हारने वालों में करण सिंह दलाल, मैंने आपको नाम पहले ही बताया, उनके अंदर विजय प्रताप हैं चुनाव हारे, उसके अंदर चुनाव हारने वाले वीरेंद्र राठौर हैं, वीरेंद्र बुल्ले शाह हैं और मनीषा सांगवान हैं। इनके अलावा दो लोग, तीन लोग उनके अंदर और हैं। आफ्ताब अहमद हैं, नूंह के विधायक, congress सीएलपी के पहले उपनेता थे। इनके साथ साथ इनके अंदर भाटिया साहब हैं जो congress के लीगल प्रकोष्ठ देखते हैं और एक नेता और भी हैं। अब उस कमेटी को जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई है चौधरी उदयभान ने, उस पर सवालिया निशान लगाया है शमशेर गोगी ने। करण सिंह दलाल इस सारे मामले को लेकर के, करण सिंह दलाल एक आ, मैं कह दूं दबंग नेता कह दूं उनको, ये कह दूं उनके पास आइडियोलॉजी बहुत बड़ी है, वो पुराने खांटी नेता हैं, पांच बार विधायक रहे हैं, सरकार में मंत्री रहे हैं, लंबा उनका पॉलिटिकल करियर है, लगभग 35-40 साल का, लगभग साढ़े तीन चार दशक का उनका पॉलिटिकल करियर है। और करण सिंह दलाल की जो ये कमेटी है, करण सिंह दलाल के नेतृत्व वाली जो एक कमेटी बनी है, इस पर सवालिया निशान लगा दिया है शमशेर गोगी ने। शमशेर गोगी कह रहे हैं कि सब मामले पर लीपापोती करने का प्रयास है। अब बड़ा सवाल यह है, जिस मामले को लेकर के, जिस हार को लेकर के फैक्ट इकट्ठा करने चले हैं करण सिंह दलाल, उस कमेटी की ही अगर उपयोगिता पर सवाल या निशान लगा दें congress के ही नेता और एक चुनाव हारने वाले नेता शमशेर गोगी। असंध से शमशेर गोगी विधानसभा का चुनाव हारे थे और आपको ध्यान होगा कि कई Social मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर पहले चला, मैं आपको जरूर यहां जोड़ूंगा इसके अंदर कि पहली रैली राहुल गांधी की असंध में हुई थी। हरियाणा के अंदर जो चुनावी सभाएं करने के लिए आए थे राहुल गांधी, वो पहली चुनावी सभा उनकी असंध में हुई थी और असंध में उन्होंने शमशेर गोगी के लिए वोट मांगा था।
शमशेर गोगी माने जाते हैं कुमारी सैलजा के समर्थक, और शमशेर गोगी ने उस समय कहा था कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी जो हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री, congress जो सीएलपी के पूर्व नेता थे और congress के बड़े नेता जिनकी अनुशंसा पर बड़ी मात्रा में टिकटें दी गई, शमशेर गोगी ने कहा था कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने तो उनका नाम ही नहीं लिया और कह चुके हैं कि congress के अंदर जो ये गुटबाजी ये सबको लेकर के आरोप लगाते रहे हैं। शमशेर गोगी खुद को congress का प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने की मांग भी कर चुके हैं कि अगर मुझे अध्यक्ष बनाएं तो मैं क्या करूंगा। खैर, अब बड़ी बात यह है कि जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी congress के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान ने बनाई करण सिंह दलाल के नेतृत्व में, उसकी उपयोगिता पर ही सवालिया निशान लगा दिया है शमशेर गोगी ने। तो फिर उनकी जो रिपोर्ट होगी आखिर उसको चुनाव आयोग या अदालत के अंदर कितने तवज्जो मिल सकती है, कितनी आगे जा सकती है वो। जब congress के नेता ही उस कमेटी पर सवालिया निशान लगा दें, प्रश्न चिन्ह लगा दें, तो फिर उसकी उपयोगिता, उसकी उपलब्धता और उस पर कितना ज्यादा विश्वास किया जा सकेगा आगे चल के, ये एक बड़ा सवाल बन जाता है। वैसे मैंने आपको अपने कई वीडियोस में कहा है कि congress के अंदर सबसे महत्वपूर्ण बात विधानसभा चुनाव के अंदर ये रही। चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां पिछले दिनों कह रहे थे कि सबसे बड़ी बात यह थी कि जिनको टिकट मिल गया वो congress हो गए और जिनको टिकट मिल नहीं मिला वो कुछ नहीं रहे। यानी कि लड़ाई कुछ ऐसी बन चुकी थी congress के अंदर खास करके कि जो टिकटार्थी थे और जो टिकटार्थी नहीं थे और जिनको टिकट मिला, इसको अलग-अलग कैटेगरी में आप रख सकते हैं कि टिकट लेने वाले कई ऐसे स्थान थे जहां पर वो अकेले पड़ गए। अगर आप कहें तो congress के अंदर इसी वजह से चलते, इसी मुख्य कारण के चलते बड़ी संख्या में बागी कैंडिडेट भी आए। अगर मैं ये कह दूं कि जो तीन विधायक चुने गए, जिनमें से बहादुरगढ़ के चुने गए राजेश जून, वो कांग्रेसी थे, congress की टिकट चाह रहे थे, उनको congress ने टिकट नहीं दिया था। पांच साल पहले उनसे वायदा किया गया था खुद भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा द्वारा, जो Social मीडिया पर खबरें चली थी उसको अगर आधार मान लें तो, लेकिन उनको मनाने तक की कोशिश नहीं की गई। दूसरे सावित्री जिंदल जीती, सावित्री जिंदल दिल्ली दरबार तक पहुंची थी टिकट के लिए, उनके टिकट क्यों कटा, क्यों नहीं मिला, ये congress के लोग ही बता सकते हैं, वो भी विधायक बन गई। और तीसरे बताया जाता है देवेंद्र कादियान जो विधायक बने हैं गन्नौर से, वो भी कहीं प्रयास में थे भाजपा का टिकट कटने के बाद कि congress में बात बन जाए, लेकिन वहां भी बात नहीं बनी। कुलदीप शर्मा congress के कैंडिडेट थे, उनको हरा करके चुनाव जीते। अगर ये बात समझी जाए जहां से तक Social मीडिया की बातें हैं, अगर ऐसा था तो फिर वो तीनों इंडिपेंडेंट विधायक भी कहीं congress की साइड के थे। और इसके अलावा अगर देखें तो ऐसे बहुत सारी बातें हैं जिनमें चाहे चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां का मैंने आपसे नाम लिया, उनके बेटे बृजेंद्र सिंह चुनाव हारे बत्तीस वोट से, लेकिन वहां पर जो तीन कैंडिडेट congress के बागी खड़े हुए थे, जो congress की टिकट चाहते थे और वो चुनाव मैदान में उतरे, उन कैंडिडेट्स ने लगभग पैंतालीस पचास हजार तक वोट ले लिए।
इसलिए हमने कई वीडियोस में आपसे कहा है कि फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को ये सारे फैक्ट्स देखने होंगे। खाली किसी पर दोषारोपण से बात नहीं बनने वाली। अपने अंदर छुपी हुई कमियां जब तक उजागर नहीं होंगी, जब तक सामने नहीं लाई जाएंगी, तब तक फैक्ट फाइंड जो होंगे वो पूरे तरह फैक्ट्स नहीं होंगे। हमारी बात से आप कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।